भारत और नैपाल दुनिया के दो ऐसे देश हैं जिनकी बहु संख्यकाबादी हिंदू है। तक्या कलाम की तरह एक बात अकसर कही जाती है कि नैपाल और भारत के बीच बेटी रोटी का रिष्टा है। नैपाल की सीमा तीन तरफ से भारत से जुड़ी है और एक तरफ तिबबत की सीमा लगती है। इतना कुछ होने के बावजूद नैपाल और भारत के रिष्टे आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले कारेकाल में चार सालों के भीतर नैपाल के तीन दौरे किये थे मोदी का तीसरा नैपाल दौरा मई 2018 में था तीसरे दौरे में मोदी ने नैपाल से रिष्टे दुरुस्त करने में धार्मिक रास्ते का सहरा लिया था इस दौरे में मोदी सीधे जनकपुर गए और फिर मुक्तिनाथ। ये दोनों जगें हिंदू धर्मावलंबियों के लिए एहम हैं। जनकपुर के मंदिर में पूजा करने के बाद मोदी काठमांडू गए थे। पहले के दौरे में भी मोदी पशुपतिनाथ मंदिर गए थे। जाहिर है कि मोदी जब नैपाल के मंदिरों में जाते होंगे तो उनके मन में दोनों देशों में व्यापक कि स्तर पर धारमिक पहचान की समानता रहती होगी। इसके बावजूद मोदी सरकार में नैपाल से रिष्टे कई मामलों में एतिहसिक रूप से खराब होए हैं। आखिर ऐसा क्यूं है? इस सवाल का जवाब जानने के लिए और दूसरे कई मुद्धों पर दू होना क्या माइने रखता है? क्या इससे संबंधों में गर्मजोशी आती है? इस सवाल पर प्रदीब ज्यावली कहते हैं कि भारत और नैपाल में कई स्तरों पर समानता है। संस्कृतिक समानता दोनों देशों की संबंधों को मजबूत बनाने वाली सबसे एहम कड़ी है। दोनों देश एक गौरवशाली सभ्यता का प्रतिनिधित्व करते हैं और इससे समरिध ज्यान परमपरा रही है। आयूरवेद, योग, जोतिश, भारत और नैपाल दोनों देशों के लिए समान है। दोनों देशों की साजी संस्कृती लोगों के बीच के आपसी संबंधो को मजबूत बनाती है। नैपाल और भारत की संबंधों में कभी कबार उतार चड़ा हो भी आते हैं, लेकिन संस्कृतिक संबंध की जड़ें बहुत घहरी हैं। इसलिए दोनों देशों के लोगों के बीच संबंध में गर्मजोशी बनी रहती है। लेकिन हमें इस बात को समझने की जरूरत है कि संस्कृति और धर्म का घालमेल नहीं करना चाहिए। धर्म और संस्कृति दोनों अलग-अलग पहलू है। धर्म व्यक्तिगत आस्था का विशय होता है या बिलकुल निजी होता है। मेरा मानना है कि धर्म को ना तो देश के आंतरिक मामले में लान चाहिए। 2008 में नैपाल में जब राजशाही लंबे या अंदोलन के बाद खत्म हुई तो लोकतंत रिस्था पित हुआ और समिधान बनने की प्रकरिया शुरू हुई। सितंबर 2015 में नैपाल ने अपना नया समिधान लागू किया और इसमें नैपाल को सेक्यूलर स्टेट बताया गया। ऐसा तब हुआ जब भारत में एक हिंदुत ववादी विचारधारा वाली पार्टी के पोस्टर बॉय माने जाने वाले नरेंद्र मोदी की सरकार थी। 26 मई 2006 को बीजेपी के ततकालीन अध्यक्ष राजनात सिंग ने कहा था कि नैपाल की मौलिक पहचान एक हिंदु राष्ट के तोर पर जाना जाता था। तब नैपाल दुनिया का एक मात्र हिंदु राष्ट था। नैपाल के बारे में कोई और फैसला तो कर नहीं सकता। 2015 में हमारे लिए बहुत ही विकट इस्तिती थी। नैपाल में समिधान लागू करने की प्रक्रिया चल रह भारत का सीमा विवाद अब तक मुखर रूप से चीन और पाकिस्तान के साथ था। सीमा विवाद को लेकर ही दोनों मुलकों से भारत की जंग भी हो चुकी है। लेकिन मोधी सरकार के कारेकाल में नैपाल के साथ भी सीमा विवाद उसकी आकरामक्ता से उभर कर सामने इसी साल आठ मई को भारत के रक्षामंत्री राजनात सिंग ने धार्चुला से चीन की सीमा लिपुलेक तक एक सड़क का उधगाटन किया था नैपाल का दावा है कि सड़क उसके छेतर से होकर गई है अभी यह इलाका भारत के नियंत्रण में है इससे पहले पिछले साल नवंबर महीने में भारत ने जम्मू कश्मीर के विभाजन के बाद अपने राजनीतिक मानचित्र को अपडेट किया था जिसमें लिपुलेक और काला पानी भी शामिल थे नैपाल ने इसे लेकर कड़िया पत्ती जताई और जवाब में अपना भी नया राजनीतिक नक्षा जारी किया नैपाल ने लिपुलेक और काला पानी को नैपाल में दिखाया नैपाल के रक्षामंत्री इश्वर पोखरेल ने राइजिंग नैपाल को दिये इंट्रिव्यू में यहां तक कह दिया कि अगर जरूरत पड़ी तो नैपाल की सेना लड़ने के लिए तैयार है काला पानी में इंडो तिबत बॉर्डर पुलिस की भी तैनाती है पूरे विवाद पर भारत के सेना प्रमुख जनरल मनोज नर्वडे ने कहा था कि नैपाल सरहत पर चीन की शह में कालपनिक दावा कर रहा है जैसे पाकिस्तान कहता है कि कश्मीर का मुद्दा सुलजाय बिना भारत के साथ रिष्टे सामान्य नहीं हो सकते क्या उसी तरह से अब नैपाल को भी लगता है कि काला पानी और लिपुलेख का विवाद सुलजाय बिना नैपाल भारत के रिष्टों से कड़वाहट नहीं जाएगी इस पर नैपाल के विदेश मंतरी कहते है देखिए नैपाल और भारत के बीच जो सीमा विवाद है उसे तो सुलजाना ही होगा जब तक ये सुलज नहीं जाता है तब तक हमें ये मुद्दा परेशान करता रहेगा इस समधान के बिना संबंद विश्वास और समस्या रहित नहीं बन सकता इतिहास के अंसुलजे सवाल जो हमें विरासत में मिले हैं उन्हें बादचीत के जरिये सुलजाना ही होगा लेकिन हम ये भी नहीं चाते हैं कि इसकी वजह से सब कुछ रुका रहे भारत के साथ हमारा कई मोर्चो पर संबंद है और हमारी कोशिश यही है कि इन संबंदों को पटरी पर रखते हुए सीमा विवात का हल निकालें नैपाल के लिए लिपुलेख और काला पानी का मुद्द काफी एहम है क्योंकि यह हमारी संप्रभुता और अखंडता से जुड़ा है नैपाल के लोगों के लिए भी यह एहम मुसला है इसलिए इसे तो हर हाल में सुल जाना ही होगा इसके लिए हमें एतिहासिक संधियों, दस्तावेजों और प्रमाणों को आधार बनाना होगा सीमा विवात को लेकर भारत चीन से बात कर रहा है 15 जून को पूर्वी लद्दाक में चीनी सैनिकों के साथ जड़प में भारत के 20 सैनिकों की मौत हुई थी अब भी चीन के सैनिक LAC यानि वास्तविक नियंतिरन रेखा के उन इलाकों में हैं जिन पर भारत को आपत्ती है लेकिन भारत का कहना है कि इस मसले को बातचीत से सुल्जाया जाएगा पाकिस्तान के साथ भी कश्मीर को लेकर दोनों देशों से बातचीत होती रही है नैपाल का कहना है कि भारत पाकिस्तान और चीन के साथ सीमा विवात को लेकर समवाद कर सकता है तो नैपाल से करने में क्यों ही चक रहा है क्या भारत नैपाल से सीमा विवात को गंभीरता से नहीं ले रहा है नैपाल के विदेश मंतरी प्रदीब ग्यावली भी मानते हैं कि भारत इस एहम मुद्दे की उपेक्षा कर रहा है जबकि नैपाल के लिए ये परदा डालने वाला मुद्दा नहीं है प्रदीब ग्यावली कहते हैं नैपाल लंबे वक्त से इस समस्या का समाधान बाचीत के जरिये करने की कोशिश कर रहा है विदेश सचिव इसतर की बाचीत शुरू करने के लिए हमने प्रस्ताव भी रखा ऐसा कई बार किया मुझे नहीं पता कि भारत इस मुद्दे को लेकर सम्वेंदन शील क्यों ही है बलकि भारत इसे नजर अंदाज कर रहा है एक और एहम बात है कि दोनों देशों के प्रधान मंत्रियों ने 2016 में आपसी संबंदों को 21 सदी के हिसाब से अपग्रेड करने के लिए एक गरूप का गठन किया था दो साल पहले उस गरूप ने अपनी रिपोर्ट तयार की थी लेकिन अब तक भारत की तरफ से उस पर कोई ठोस प्रतिक्रिया नहीं आई है भारत और नैपाल में जारी तनाओ के बीच नैपाल की केपी शर्मा ओली सरकार संकट में भ्या गई थी सत्ताधारी नैपाली कम्यूनिस्ट पार्टी में दो वरिष्ट नेताओं पुष्प कमल दहल प्रचंड और प्रधान मंत्री ओली के बीच विवाद इतना बढ़ा कि प्रधान मंत्री से इस्तेफे की मांग होने लगी ये भी कहा गया कि ओली अपनी घटती लोग प्रियता चुपाने के लिए भारत विरूधी कदम उठा रही है इन विवादों के बीच ही प्रधान मंत्री ओली ने आरूप लगाया था कि उन्हें पीम की कुर्सी से हाटाने की साजिश दिली में और काठमंडो इस्तित भारतिय दूताबास में चल रही है क्या वाकई भारत ओली को PM से हटाने की साजिश में शामिल था नैपाल की विदेश मंत्री इस पर कहते हैं मेरा मानना है कि प्रधान मंत्री ओली भारत से होने वाली न्यूस कवरिज की बात कर रहे थे जिस तरह की न्यूस कवरिज हो रही थी वो बहुत अपमान जनक थी किसी विदेश के आंतरिक मामलों में या वहां की सरकार में आये तातकालिक संकट को लेकर ऐसी बाते कैसे की जा सकती हैं जिस तरह की बातें की जा रही थी वो बहुत ही आपत्ती जनक थी दूसरे देश की मीडिया या वहां के कथित बुद्धी जीवी वर्ग यह तै नहीं करेंगे कि नैपाल की विदेशनीती क्या होगी और हम किस से सम्मंद रखेंगे नैपाल की विदेशनीती कोई दूसरा या तीसरा देश तै नहीं कर सकता है नैपाल और भारत के सम्मंदों में दोस्ती या कड़वाहट की बात आती है तो चीन का जिक्र जरूर होता है नैपाल तीन तरफ से भारत से घिरा हुआ है और एक तरफ से तिबबत से सीमा लगती है जाहिरे तिब्बत अब चीन के ही नियंत्रन में है इस लिहास से नैपाल एक लैंड लॉक्ट देश है भारत से सम्मंद बिगडने पर नैपाल को अतीत में नाकाबंदी का भी सामना करना पड़ा है ऐसी नाकाबंदी से नैपाल में मानवी संकट पैदा हो जाता है क्योंकि खाने पीने की जरूरी चीजों की भी किल्लत हो जाती है ऐसे में नैपाल चाहता है कि वो भारत पर निर्भर नहीं रहे इसके लिए जरूरी है कि वो चीन से भी ट्रांजिट सेवाकव सुगम बनाए नैपाल और चीन ने पिछले कई सालों में इसे विक्सिद भी किया है दूसरी तरफ भारत और चीन के रिष्टे ठीक नहीं रहते ऐसे में भारत को लगता है कि नैपाल और चीन की बढ़ती नजदी की उसके लिए खतरनाक हो सकती है चीन के लिए नैपाल बहुत छोटा है और गरीब मुल्क है उसके बावजूद चीन दूइपक्षिय संबंधों में नैपाल को काफी प्रात्मिकता देता है भारत को लगता है कि ये तवज्जोस के खिलाफ है पिछले साल अक्टूबर में चीन के राष्टपती शी जिनपिंग भारत के दौरे पर आए तो वो नैपाल भी गए कई लोग कहते हैं कि नैपाल भारत को ब्लैकमेल करने के लिए चीन का इस्तिमाल करता है कुछ लोग ये भी कहते हैं कि नैपाल लैंड लॉक्ड देश है और इसका फाइदा भारत उठाता है दोनों में कितनी सच्चाई है इस पर प्रदीब ग्यावली कहते हैं ये बिल्कुल सच बात है कि नैपाल लैंड लॉक्ड देश है यह एक तथ्य है कि landlocked देश को उसकी कीमत चुकानी पड़ती है ऐसे देशों का transit transportation महंगा होता है ऐसे में उत्पादन लागत ज्यादा लगती है विश्व बाजार की प्रतिसपरधा में वैसे देशों को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है इसलिए transit सुविधा हमारे लिए प्रात्मिकता है यह landlocked देश का अधिकार भी होता है हम नहीं चाते हैं कि अपनी भगौलिक इस्तिती के कारण पीछे रह जाएं हम यह भी चाते हैं कि किसी एक मुल्क पर निर्भर ना रहें हम पारस पर इक निर्भरता की पक्ष में है इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं कि नैपाल की transit सुविधा में वीविधिता और विस्तार हो भारत के माध्यम से हम इस सुविधा का इस्तिमाल करते रहे हैं हम अब चीन के साथ ट्रांजिट सुविधा बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं यह नैपाल की राष्टिय जरूरत है मुझे नहीं लगता कि इस मामले में कोई देश अनुचित लाब लेना चाहता है हम भारत और चीन दोनों के साथ विकास यात्रा में जुड़ कर आगे बढ़ना चाहते हैं पडोसी देशों में हो रहे विकास और समरिध्धी को हम अपने लिए एक अवसर की तरह देखते हैं मुझे लगता है कि हमारे पडोसियों को भी यह समझना चाहिए कि एक समरिध्ध नैपाल उनके हित में है 15 माई को भारत के सेना प्रमुख जनरल नर्वडे ने एक ऑनलाइन सेमिनार में कहा था कि लिपुलेक पास पर लिंक रोड निर्माण को लेकर नैपाल की आपत्ती किसी और की शेह पर है इसके परियाप्त कारण है जिन से समझा जा सकता है कि नैपाल किसी और की शेह पर आपत्ती जता रहा है जाहिर है वो शेह चीन की है भारत के सेना प्रमुख के इस बयान पर नैपाल में कड़ी पृतिकरिया जताई गई नैपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने संसद में भारत को आड़े हातो लिया उन्होंने नैपाल में कोविड-19 के लिए भी भारत पर हमला बोला एतिहासिक रूप से भारतिय सेना में नैपाली गोर्खाओं की एहमियत रही है नैपाली गोर्खा ब्रिटिश इंडिया से ही भारतिय सेना में है गोर्खाओं ने गोर्खा सिख, एंगलो सिख और अफगान युद्ध में एहम भूमी का निभाई थी इसके अलावा 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध में भी गोर्खाओं का योगदान महत्व पूर्ण रहा ऐसे में जनरल नर्वडे के बयान को लेकर नैपाल के रक्षामंत्री ईश्वर पोखरेल ने कड़ा एतराज जताते हुए 25 मई को कहा था भारतिय सेना प्रमुख जनरल नर्वडे के बयान से नैपाली गोर्खा दुखी हुए है भारत के लिए गोर्खाओं के बलिदान की पुरानी परंपरा रही है अभी भारतिय सेना में 40 गोर्खा रेजिमेंट है ये प्रमुख रूप से नैपाली सेना के है भारतिय सेना में गोर्खाओं के एंट्री 1816 में एंगलो नेपाली वार के बाद हुई सुगौली संधी से जुड़ी है तब भारत अंग्रेजु का गुलाम था और गोर्खाओं ने ब्रिटिश हुकूमत को कड़ी चुनौती दी थी हाला कि एंगलो नेपाली वार में गोर्खाओं की हार लेकिन उन्होंने बहुत ही बहादूरी से लड़ाई लड़ी थी अंग्रेजु को एहसास हो गया था कि गोर्खा बहुत ही बहादूर है और आखरी सांस तक वीड़ता से लड़ते हैं इसी संधी के बाद भारतिय सेना में गोर्खा रेजिमेंट की शुरुवात होती है गोर्खा रेजिमेंट के 40 बटालियन में करीब 32,000 गोर्खा हैं क्या नैपाल भारत से बढ़ते तनाओं के बीच गोर्खाओं के भारतिय सेना में होने को लेकर कोई एहम फैसला कर सकता है इस पर प्रदीब ग्यावली कहते हैं गोर्खा का मुद्दा दोनों देशों के बी हैं जिने लेकर विवाद है लेकिन बादचीत के जरिये सुलजाने के कोशिश की जा रही है दो हजार चौधा में भारत में सत्ता परिवर्तन हुआ तो नरेंदर मोदी के नेतरित्व में बीजेपी की सरकार पूर्ण भहुमत के साथ आई इसके साथ ही उम्मीद की गई कि नेपाल के साथ रिष्टे और मधुर होंगे पियम मोदी ने अपने पहले कारेकाल में नेपाल के तीन दौरेकर संबंधों में जोश भरने की कोशिश की थी लेकिन नरेंदर मोदी के सत्ता में आने के एक साल बाद ही यानि 2015 में अगोशित नाकाबंदी शुरू हो गई इस नेपाल की विदेश मंत्री इस पर कहते हैं 31 अगस्त को भारत की सेना ने एक बयान जारी करके कहा कि पूर्वी लद्दाक में चीनी सैनिकों को भारती सैनिकों ने तब पीछे धकेल दिया जब वो 30 अगस्त की रात सीमा पर यथा इससी थी बदलने की कोशिश कर रहे थे इस से पहले 15 जून को भी दोनों देशों के सैनिकों के बीच जड़प हुई थी इस मामले में नेपाल पर सवाल उठने लगा है कि एक तरफ वहां के गोर्खा भारत की सीमा की सुरक्षा कर रहे हैं और दूसरी तरफ वहां की सरकार चीन से दोस्ती बढ़ा रही है नेपाल को लेकर यह शिकायत भी की गई कि उसने कोई कड़ा बयान नहीं जारी किया प्रदीब ग्यावली इस शिकायत को लेकर कहते हैं हम चाहते हैं कि दोनों देशों के बीच हर तरह के विवात का निप्टारा दूई पक्षे बाचीत के जरिये हो और यही इलाके की शान्ती और स्थिरता के हक में है हम किसी भी तरह का टकराव नहीं चाहते हैं नैपाल चाहता है कि उसके दोनों पडोसी चीन और भारत आपस में मिल कर रहें और यही नैपाल की भी हक में है गलवान घाटी में भारत और चीनी सैनिकों की जड़प के बाद नैपाल ने प्रेस विग्यप्ती के जरिये अपनी स्थिती स्पष्ट की थी नैपाल और भारत के रिष्टों को करीब से देखने और समझने वाले बताते हैं कि भारत और ज्यादतर भारती नैपाल को एक संप्रभू देश के तरह नहीं देख पाते हैं नैपाल की राजनीती पर कई किताबे लिख चुके आनंद स्वरूप वर्मा भी मानते हैं कि नैपाल को लेकर भारत की राजनीती में समझ बहुत कम रही है वो दोनों देशों के रिष्टे में कुछ संधियों को भी असंतुलित मानते हैं आनंद स्वरूप वर्मा कहते हैं कि 1950 में भारत ने जो नैपाल से Peace and Friendship संधी की थी उसे लेकर नैपाल में अब आवाज उठ रही है वो संधी तब हुई थी जब नैपाल में राजशाही थी अब अगर लोगतांत्रिक नैपाल आपसे संधी पर बातचीत करना चाहता है तो आपको करनी होगी भारती मीडिया की रिपोर्टिंग को लेकर भी सवाल उठते रहे हैं हाल ही में पीम ओली को लेकर भारत की मुख्यधारा की मीडिया में चीनी राज़दूत हाव यांकी के संबन्दों को लेकर बॉलिवुड गॉसिप की तरह स्टोरी चलाई गई इसे लेकर नैपाल ने कड़िया पत्ती जताई इन तमाम मुद्दों पर नैपाल के विदेश मंतरी कहते हैं मीडिया के लिए विश्वशनियता सबसे एहम चीज होती है एक तरफ जब मीडिया से पाठोकों और दर्शकों का भरोसा उठ जाता है तो उसे वापस हांसिल करना मुम्किन नहीं होता भले इसके लिए जितना जोर लगा लें इसलिए मीडिया को तत्यों पर बात करने चाहिए ना कि मनगढ़त कहानियों पर भारत के कुछ मीडिया घरानों ने PMOLE और नैपाल में चीन की राजदूत के बारे में कई आपत्ति जनक चीजे दिखाई जो बहुत ही अपमान जनक था हम चाहते हैं कि मीडिया प्रोफेशनल इमानदारी से काम करे और साख पर सवाल नहीं खड़ा हो ग्यावली आगे कहते हैं नैपाल अपने सभी पडूसियों समेथ सभी मित्र देशों से सार्वभौमिक समानता के आधार पर सम्प्रभूता के लिए काम करें और उसकी रक्षा करें नैपाल की विदेश नीती में सम्प्रभूता का सम्मान और बराबरी का संबसे एहम है